हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे गृह प्रबंध के जो यूनिट है उसमें एक और चैप्टर आता है जिसे हम कहते हैं मुद्रा प्रबंधन, उसके बारे में बात करेंगे। सो, मुद्रा प्रबंधन प्रबंधन के जब बारे में बात करते हैं तो हमेशा हम बात करते हैं अपने परिवार के आय के बारे में। तो पहले हमें पता होना चाहिए कि आय का मतलब क्या होता है। सो, आय क्या होता है? किसी व्यक्ति को अपने प्रयत्न, सेवा या संपत्ति के उपयोग के बदले में किसी निश्चित अवधि में के जो अंदर है वो जो द्रव्य प्राप्त होता है उसको हम आय कहते हैं। ठीक है, तो हमें कहीं से भी किसी तरह से भी कोई अवधि के किस किसी निश्चित अवधि के बाद हमें कोई भी जो है आय मिल रहा है या द्रव्य प्राप्त हो रहा है वो हमारा आय हो जाता है। सो आय। हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे गृह प्रबंध के बारे में जो आपका यूनिट है और उसमें ही एक चैप्टर होता है जिसे हम कहते हैं मुद्रा प्रबंधन के बारे में। सो, मुद्रा प्रबंधन जब भी हम बात करते हैं तो हमेशा बात करनी चाहिए, शुरुआत करनी चाहिए उसकी आय से। जो परिवार की जो आय है उसमें क्या चीजें आती हैं। तो आय क्या होता है? किसी भी व्यक्ति को अपने प्रयत्न, सेवा या संपत्ति के उपयोग के बदले किसी निश्चित अवधि के अंदर जो द्रव्य प्राप्त होता है उसको हम आय कहते हैं। सो, आय जो होते हैं वो आपके तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है मौद्रिक या मौद्रिक आय, दूसरा होता है वास्तविक आय और तीसरा होता है मानसिक आय। सो, पहला हम लोग बात करते हैं मौद्रिक आय के बारे में। ठीक है, तो मौद्रिक आय क्या होता है? एक निश्चित समय में परिवार को जो मुद्रा के रूप में जो आय प्राप्त होता है उसे हम मौद्रिक आय कहते हैं। जैसे कि किसी भी तरह से प्राप्त हो, हो चाहे वो आर्थिक क्रियाओं के बदले हो, जैसे नौकरी, कृषि, उद्योग या धंधा या मजदूरी, इस किसी भी अवस्था में अगर हम मुद्रा प्राप्त हो रहा है तो उसको मौद्रिक आय कहते हैं। कुछ अवस्थाओं में परिवार को बिना आर्थिक प्रयत्न किए भी मौद्रिक आय प्राप्त होती है, जैसे पैतृक संपत्ति के से प्राप्त आय या मकान के किराए या कृषि भूमि के आय या लगान, इन सबसे भी मिल सकता है। दूसरा हम बात करते हैं वास्तविक आय के बारे में। ये आय जो परिवार को निश्चित अवधि में वस्तुओं एवं सेवाओं के प्रवाह से प्राप्त होती है उसको हम वास्तविक आय कहते हैं।
जिसमें ये जो मुद्राएं होती है बिना खर्च किए हमें मिल जाती है, इसलिए इसको हम वास्तविक आय कहते हैं। सो, वास्तविक आय और मौद्रिक आय में डिफरेंस क्या है? वास्तविक आय में हमें निःशुल्क सेवा या वस्तुएं मिल जाती हैं और मौद्रिक आय में हमें खर्च करके प्राप्त वस्तुएं या सेवाएं मिलती हैं। ठीक है, तो ये दोनों में आपका डिफरेंस है। फिर जब हम वास्तविक आय के बारे में बात करते हैं तो हम एक और बात करते हैं। पहले मानसिक आय के से पहले हम लोग जो वास्तविक आय है उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। ये जो होता है ये आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्रत्यक्ष आय और दूसरा होता है अप्रत्यक्ष आय। ठीक है, प्रत्यक्ष आय क्या होता है? इसके अंतर्गत वे वस्तुएं जो सेवाओं, जैसे वे वस्तुएं या सेवाएं आती हैं जिनमें परिवार बिना पैसे खर्च किए ही प्राप्त करता है। जैसे वेतन के साथ, जैसे अगर सिंपल जैसे प्रत्यक्ष आय में क्या क्या आएगा, वेतन के साथ एमपी या एमएलए या आईएएस या पीसीएस को क्या होता है, निःशुल्क चिकित्सा सुविधाएं, टेलीफोन सुविधाएं, ये सब भी प्राप्त होती है, इसलिए इसको हम प्रत्यक्ष आय कहते हैं। इसी प्रकार कृषि कार्य में प्राप्त से प्राप्त जो अनाज है या घरेलू बागवानी के प्राप्त जो पैतृक मकान है या इस तरह के जो घरेलू सदस्यों के द्वारा की गई सेवाएं, जैसे बर्तन धोना, खाना बनाना, कपड़ा धोना, बच्चों को पढ़ाना, ये सब भी आपका प्रत्यक्ष आय में आता है। नेक्स्ट आता है अप्रत्यक्ष आय। अप्रत्यक्ष आय क्या होता है? इसके अंतर्गत वे वस्तुएं या सेवाएं आती हैं जिन्हें प्राप्त करने के लिए परिवार को कुछ मुद्रा खर्च करनी पड़ती है। जैसे मौद्रिक आय के माध्यम से प्राप्त हुआ ये जो आय है उसको हम अप्रत्यक्ष आय कहते हैं। जैसे सस्ते दाम में आकर्षण या आकर्षक जो वस्तुएं, खूबसूरत तथा टिकाऊ वस्त्र खरीदना, ये सब चीज़ें जो है सस्ते दाम में मिल जा रही है, तो हमें थोड़ा सा मुद्रा यूज करनी पड़ी, लेकिन ये अप्रत्यक्ष आय कहते हैं। तीसरी जो मैंने आय बताई थी वो थी आपकी मानसिक आय। तो मानसिक आय क्या होता है? वास्तव में कोई आय नहीं होती है, बल्कि मन की संतुष्टि होती है। ठीक है, तो इसलिए इसको मानसिक आय कहते हैं। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट आते हैं परिवार आय के कितने स्रोत होते हैं, कौन-कौन से स्रोत होते हैं, इनके बारे में बात करना। तो ये आपके वेतन हो सकता है, जैसे जिन कार्यों को करने में मानसिक या श्रम अधिक लगता है उसके प्रतिफल के रूप में मिलने वाली जो आय है उसको वेतन आय कहते हैं। मजदूरी, जिन कार्यों को करने में शारीरिक श्रम अधिक लगता है उसको हम मजदूरी के द्वारा जो आय मिल रहा है वो मजदूरी हो जाती है। लगान या किराया इस तरह से भी मिल जाता है। ब्याज किसी कोई एक ऋणी द्वारा उधार ली गई मुद्रा के बदले ऋण दाता के द्वारा दी गई भुगतान को ब्याज कहलाता है। तो इसलिए ब्याज के थ्रू जो है ये अगर ये आय मिल रही है तो ब्याज होता है। लाभ या लाभांश, ये आय के उस अधिकतम को लाभ कहते हैं जो उत्पादन के खर्च को छोड़कर उद्यमी को प्राप्त होता है। ठीक है, तो इसको लाभ या लाभांश कहते हैं। बोनस, बोनस भी एक तरीके का आय है, जैसे कभी-कभी जो है कुछ अच्छा कार्य करने पे बोनस मिलता है। सामान्यतः बोनस एक माह के वेतन के बराबर दिया जाता है, तो ये बोनस हो सकता है। रॉयल्टी, ये एक और नाम आया है रॉयल्टी, इसको भी आप देखते हैं जो बोनस या रॉयल्टी एक ही तरह की मानते हैं। रॉयल्टी बेसिकली लेखक की पुस्तक को लिखने के बदले जो धनराशि प्रकाशक द्वारा दी जाती है उसको हम रॉयल्टी कहते हैं। फिर आता है पेंशन। पेंशन भी एक बहुत एक स्रोत है आपका आय का। तो नौकरी में सेवानिवृत्ति होने के बाद जो कर्मचारी को प्रति माह एक निश्चित धनराशि दी जाती है उसको हम पेंशन कहते हैं। तो ये पेंशन भी मिलता है। ऑलमोस्ट वेतन का पचास प्रतिशत कर्मचारी को पेंशन पेंशन के रूप में जीवन पर्याप्त करने के लिए मिलता है। फिर आता है एक और जिसे हम ग्रेजुटी कहते हैं। ग्रेजुटी क्या है? सेवानिवृत्ति के बाद कर्मचारी को एक मुफ्त ये ये एक प्रॉपर राशि मिल जाती है, पूरी की पूरी राशि मिल जाती है, उसको हम ग्रेजुटी कहते हैं। फिर इसके साथ साथ कुछ और भी है जिसे हम उपहार कहते हैं। ये इसकी स्पेलिंग गलत है तो इसके लिए परेशान नहीं होइएगा। ये उपहार, इसका मतलब है ये उपहार है। जैसे जन्मदिन है या विवाह या कोई भी उत्सव में अगर कोई आपको संबंधी या आपके सगे संबंधी या रिश्तेदार द्वारा जो धनराशि दी जाती है उसको उपहार कहते हैं। फिर आता है लॉटरी। लॉटरी में भी क्या होता है, लॉटरी की टिकट खरीदने पर जो धनराशि प्राप्त होती है उसको हम लॉटरी के द्वारा आय मानते हैं। इसके अलावा कुछ और प्राप्त राशियां होती हैं जैसे भत्ता या छात्रवृत्ति, इसमें भी आपको धनराशि मिलती है। तो ये आपके परिवार के आय के स्रोत हो सकते हैं, इसमें से कोई भी स्रोत हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि जो परिवार की आय है उसको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं। तो इसमें कौन-कौन से कारक होते हैं, जैसे मुद्रा की क्रय शक्ति या वास्तविक आय की कितनी मात्रा है, कुशल गृह प्रबंध या परिवार का स्वरूप कैसा है, परिवार की कुल आय कितनी है, वस्तुएं एवं सेवाएं सेवाओं को उचित उपयोग कैसे कैसे हो रही हैं उस पर भी निर्भर करता है आपकी पारिवारिक आय। सामुदायिक सेवाओं को उपयोग या परिवार के भोगवादी प्रवृत्ति को भी के द्वारा भी जो आपकी आय मिलती है उस पर भी ये आय निर्धारित होती है। उपभोग का ढंग, परिवार के सदस्यों का योगदान, ये सारे के सारे आपके प्रभावित कारक हैं जो कि पारिवारिक आय को बढ़ाते हैं या घटाते हैं।
ठीक है, इसके अलावा पारिवारिक आय को के वृद्धि में सहायक जो साधन होते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं? वो हो सकते हैं गृह एवं लघु उद्योग धंधे, समय का मितव्ययिता पूर्ण उपयोग, उसका प्रॉपर आपने समय का उपयोग किया, धन का उपयोग करना, खाद्य पदार्थ का संरक्षण एवं भंडारण अगर अच्छी तरह से कर रहे हैं तो पारिवारिक आय हमारी थोड़ी सी बच जाएगी। इसके साथ साथ धन का धन का जो है प्रॉपर उपयोग करना, फिर इसके साथ साथ धन के उचित विनियोग भी करना, उसका उपयोग तो कर ही रहे, उसका विनियोग भी करना जरूरी है, जिसको हम आगे क्लास में पढ़ाएंगे। श्रम एवं समय बचत के साधनों का उपयोग करना, बागवानी करना, गृहिणी का कुशल प्रबंधन, बजट बनाना या रहन सहन का स्तर ऊंचा उठाने का प्रयत्न करना, ये सारे के सारे आपके आय को वृद्धि करने के सहायक साधन होते हैं। फिर हम लोग चलो बात करते हैं कि पारिवारिक व्यय क्या होते हैं। आय को वह भाग, आय का जो वाला भाग जो परिवार या पारिवारिक आवश्यकताओं के लिए खर्च किया जाता है उसको हम व्यय कहलाते हैं। ठीक है, तो व्यय आपके तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है निश्चित व्यय, दूसरा है होता है अर्धनिश्चित व्यय और तीसरा होता है अकस्मात या आकस्मिक व्यय या अन्य व्यय। तो ये तीन तरीके तरीकों से हमारा जो परिवार है वो अपने आय को यूज करता है या खर्च करता है। पहला लेके चलते हैं वो है आपका निश्चित व्यय। ये वह व्यय है जिन्हों जिन्हें प्रत्येक परिवार के अनिवार्य रूप से करने पड़ते हैं, जैसे मकान का किराया या भोजन या स्कूल फीस, बिजली तथा पानी का व्यय, फोन, वस्त्र, ईंधन, फल, ये सारे के व्यय जो है ज़रूरी हैं, अनिवार्य रूप से परिवार के लिए ज़रूरी है, इसलिए इसको निश्चित व्यय कहते हैं। अर्ध निश्चित व्यय क्या होते हैं? कुछ ऐसे व्यय होते हैं जिन्हें जिन्हें करने करना तो आवश्यक है, परंतु विभिन्न परिस्थितियों में व्यय की जाने वाली साधन राशि परिवार के आर्थिक स्थिति स्थिति एवं कुछ समय की परिस्थितियों को ध्यान में रखकर घटाया या बढ़ाया जा सकता है, तो इसको हम अर्ध निश्चित व्यय कहते हैं। जैसे कम आय होने पर कम या साधारण भोजन करना करके अपना जीवन वितरण व्यतीत करना, या आय में वृद्धि होने पर भोजन की गुणवत्ता में वृद्धि कर जाना, तो ये सब आपके अर्ध निश्चित हैं, मतलब आप अपनी परिस्थिति के हिसाब से इसको घटाएं या बढ़ा सकते हैं। फिर आता है आकस्मिक व्यय या अन्य व्यय। ये व्यय ऐसे होते हैं जो अनिर्धारित होते हैं। ये व्यय व्यक्ति के आय और इच्छा पर निर्भर करते हैं और नहीं भी करते हैं। तो ये आकस्मिक है, कभी-कभी जरूरत पड़ती है, अगर आप आपको एकदम से काम करना पड़ा तो आपको जरूरत हो सकती है। तो जैसे आ, अगर आपको जैसे एकदम से एक्सीडेंट हो गया तो आप में कुछ कुछ।